हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे टाइफाइड फीवर के बारे में। तो टाइफाइड फीवर या हम इसको एंट्रिक फीवर के नाम से भी जानते हैं। तो इस केस में इंटेस्टाइन मतलब कि आंत में परफोरेशन या अल्सर हो जाता है। देखिए, जब अल्सर या परफोरेशन हो जाता है तो इसके कारण फीवर आता है, इसी कारण से इसको एंट्रिक फीवर बोल देते हैं। तो टाइफाइड एक बैक्टीरियल डिजीज़ होती है, ये साल्मोनेला टाइफी बैक्टीरिया से होता है। देखिए, टाइफाइड फीवर या एंट्रिक फीवर में जो टंग होती है वो वाइट मतलब कि सफ़ेद दिखने लगती है। इसी के साथ साथ लीवर और स्प्लीन इनलार्ज हो जाता है, तो इसको हम स्प्लीनोमेगेली या हेपेटोमेगेली के नाम से भी जानते हैं। तो इन दोनों का साइज यहाँ पर बढ़ जाता है, इनलार्ज हो जाता है। इसी के साथ साथ बॉडी पर लाल रंग के इस टाइप से देखिए चकत्ते बन जाते हैं, मतलब कि रैश ऑन बॉडी। और यहाँ पर इंटेस्टाइन मतलब कि आंत में अल्सर देखने को मिल सकता है। देखिए, टाइफाइड फीवर में जो बॉडी टेम्परेचर होता है वो 38 डिग्री सेल्सियस और 101 फ़ारेनहाइट से अधिक होता है और ये फीवर 3 से 4 दिन तक बना रहता है। तो टाइफाइड फीवर की एक खास पहचान होती है। देखिए, टाइफाइड फीवर में कौन सा टेस्ट कराना होता है, इसमें विडाल टेस्ट कराते हैं। तो विडाल टेस्ट में हमको टाइटर रेशियो देखना होता है। अगर ये titre ratio one is to twenty, one is to forty, one is to eighty, one is to one sixty, one is to three twenty और वन इज टू सिक्स फोर्टी, तो जैसे जैसे ये रेशियो इस टाइप से देखिए बढ़ता जाता है, टाइफाइड की पॉसिबिलिटी भी बढ़ती जाती है। अगर देखिए titre ratio one is to one sixty हो तो यहाँ पर कंफर्म हो जाता है कि ये विडाल पॉजिटिव है, मतलब कि टाइफाइड का ये पेशेंट है। अगर one is to one sixty से देखिए टाइटर रेशियो कम आता है तो इन केसेस में विडाल टेस्ट निगेटिव देखने को मिलता है। और अगर ये ratio one is to one sixty से ज़्यादा होता है तब ये विडाल टेस्ट पॉजिटिव होता है। तो यहाँ पर इस केस में एंटीजन साल्मोनेला टाइफी ओ और साल्मोनेला टाइफी एच, यहाँ पर देखिए वन इज टू सिक्सटी ये दोनों पॉजिटिव हैं, इसका मतलब यहाँ पर ये पेशेंट पॉजिटिव है। अगर यहाँ पर ये देखिए ये निगेटिव होता, ये भी निगेटिव होता, तब ये विडाल टेस्ट निगेटिव होता और ये पेशेंट टाइफाइड पेशेंट नहीं होता।
तो देखिए टाइफाइड पेशेंट में क्या-क्या सिम्टम्स देखने को मिल सकते हैं। तो जैसे कि हम बता चुके हैं, यहाँ पर लीवर और स्प्लीन का साइज बढ़ जाता है, बॉडी पर रैशेज देखने को मिलते हैं, इंटेस्टाइन में अल्सर या परफोरेशन देखने को मिल सकता है और टंग और जीभ पर वाइट कोटिंग देखने को मिल सकती है। इसके साथ साथ हेडेक, सर दर्द, कोल्ड चिल, ठंड लगना, एपेटाइट लॉस, भूख न लगना, एब्डोमिनल पेन, पेट में दर्द होना, डायरिया, दस्त या पेचिस, कॉन्स्टिपेशन मतलब के कब्ज और मसल एक मतलब के मांसपेशियों में दर्द होना। तो ये सिम्टम्स टाइफाइड पेशेंट में देखने को मिल सकते हैं। अब बात कर लेते हैं इसके ट्रीटमेंट के बारे में। तो सबसे पहले हमको ये जानना होता है कि यहाँ पर कौन सी एंटीबायोटिक्स मेडिसिन सिलेक्ट करनी होती है। तो यहाँ कौन सी एंटीबायोटिक्स मेडिसिन सिलेक्ट करें, तो सबसे पहले हम ओरल मेडिसिन के बारे में बात करेंगे। अगर टाइफाइड माइल्ड और मॉडरेट है तो माइल्ड और मॉडरेट केस में ओरल मेडिसिन का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर कौन-कौन सी ऐसी ओरल मेडिसिन हैं जिनका यूज़ टाइफाइड में किया जाता है। तो सबसे पहले यहाँ पर एजिथ्रोमाइसिन, एजिथ्रोमाइसिन की 500 मिलीग्राम डोज दिन में एक बार वंस अ डे पेशेंट को दे सकते हैं। इसके अलावा सिफेक्सिम, सिफेक्सिम की 200 मिलीग्राम डोज ये पेशेंट को दिन में दो बार। तीसरी मेडिसिन आती है फ्लोरोक्विनोलोन्स क्लास की मेडिसिन। तो इन मेडिसिन के अंत में ऑक्सासिन टर्म देखने को मिलता है, जैसे कि ऑफ्लॉक्सासिन, यहाँ पर देखिए ऑक्सासिन है, और सिप्रोफ्लॉक्सासिन, तो यहाँ पर भी देखिए ऑक्सासिन है। तो ऐसी मेडिसिन जिनके अंत में ऑक्सासिन टर्म आ जाता है तो वह मेडिसिन फ्लोरोक्विनोलोन्स क्लास की मेडिसिन होती हैं। तो यहाँ पर देखिए ऑफ्लॉक्सासिन इसकी 200 मिलीग्राम डोज दिन में दो बार और सिप्रोफ्लॉक्सासिन इसकी 500 मिलीग्राम डोज दिन में दो बार। तो इनमें से कोई एक मेडिसिन यहाँ पर चूज करनी होती है। या तो एजिथ्रोमाइसिन यूज कर सकते हैं या सिफेक्सिम या ऑफ्लॉक्सासिन या सिप्रोफ्लॉक्सासिन यूज कर सकते हैं। यहाँ पर एक बात ध्यान देने वाली होती है, देखिए कभी भी एजिथ्रोमाइसिन के साथ फ्लोरोक्विनोलोन्स क्लास की मेडिसिन का यूज़ नहीं करते हैं। तो फ्लोरोक्विनोलोन्स क्लास की मेडिसिन जैसे कि ऑफ्लॉक्सासिन और सिप्रोफ्लॉक्सासिन, ये मेडिसिन एक साथ नहीं देंगे, क्योंकि इसके कारण इर्रेगुलर हार्ट बीट मतलब कि एरिथमिया देखने को मिलता है। तो एरिथमिया से बचने के लिए इन दोनों मेडिसिन का कॉम्बिनेशन कभी भी नहीं देंगे।
नेक्स्ट बात कर लेते हैं सीवियर केस के बारे में। अगर टाइफाइड का केस सीवियर है तो यहाँ पर आईवी मेडिसिन मतलब कि इंजेक्शंस का यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पर देखिए कौन सी मेडिसिन चूज़ करनी होती है। तो सबसे पहले यहाँ पर सेफेलोस्पोरिन क्लास की एंटीबायोटिक्स मेडिसिन चूज़ करनी होती है। तो सेफेलोस्पोरिन एंटीबायोटिक्स क्लास की मेडिसिन वह मेडिसिन होती हैं जिनके शुरुआत में सेफ टर्म देखने को मिलता है, जैसे कि सेफ्ट्राइक्सोन और सेफोटेक्सिम। तो यहाँ पर देखिए सेफ टर्म देखने को मिल रहा है। तो सेफ्ट्राइक्सोन जैसे कि मोनोसेप, मोनोसेप का दो ग्राम डोज ये पेशेंट को दिन में दो बार दे सकते हैं। इसके अलावा टैक्सिम, टैक्सिम के अंदर होता है सीफोटैक्सिम, सीफोटैक्सिम की 500 मिलीग्राम डोज ये पेशेंट को दिन में दो बार दे सकते हैं। तो सबसे पहले सिफेलोस्पोरिन क्लास की मेडिसिन को चूज करना होता है। अगर देखिए इससे काम नहीं बनता है तब हम एजिट्रियोनेम का यूज़ कर सकते हैं। एजिट्रियोनेम ये एक ग्राम से लेकर दो ग्राम डोज पेशेंट को दिन में दो बार दे सकते हैं। अगर देखिए इससे भी काम नहीं बनता है तो लास्ट में हम मेरोपेनम का यूज़ करते हैं। ये बिल्कुल देखिए लास्ट मेडिसिन होती है। इसकी एक ग्राम डोज दिन में दो बार तक पेशेंट को दे सकते हैं। तो ये मेडिसिन देखिए बिल्कुल लास्ट ऑप्शन होता है। सबसे पहले देखिए हमको सिफेलोस्पोरिन, दूसरा एसिट्रियोनेम और लास्ट ऑप्शन मीरोपेनम यूज़ करना होता है। तो इनमें से देखिए किसी भी एक इंजेक्शन का यूज़ करना होता है। और देखिए मोस्टली एंटीबायोटिक्स मेडिसिन को आप पाँच से लेकर सात दिन तक यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट बात कर लेते हैं सिम्टोमेटिक थेरेपी के बारे में। सिम्टोमेटिक थेरेपी क्या होती है? ये देखिए पेशेंट के सिम्टम्स के बेस पर होती है। पेशेंट में जो जो सिम्टम्स देखने को मिलते हैं उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर मेडिसिन देते हैं। जैसे कि पेशेंट में फीवर, हेडेक, सिर दर्द, माइल्ड बॉडी पेन, अगर शरीर में दर्द है तब यहाँ पर पीसीएम मतलब कि पैरासीटामोल का यूज़ करेंगे। पैरासीटामोल की 650 मिलीग्राम डोज दिन में दो बार पेशेंट को दी जा सकती है। और इसके अलावा बॉडी में फ्लूइड मेंटेन के लिए यहाँ पर आईवी फ्लूइड का यूज़ जैसे कि NS, RL, DNS, D5, D10 या D25, तो पेशेंट की सिचुएशन के अकॉर्डिंग ये फ्लूइड पेशेंट को देंगे। और इसी के साथ साथ स्टेरॉइडल मेडिसिन जैसे कि डेक्सामेथासोन या प्रेडनिसोलोन। देखिए वो मेडिसिन जिनके अंत में सोन टर्म या लोन टर्म होता है वह मेडिसिन स्टेरॉइडल क्लास की मेडिसिन होती है। तो ये दोनों स्टेरॉइडल मेडिसिन है, तो इन दोनों में से किसी एक मेडिसिन का यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, या तो डेक्सामेथासोन या प्रेडनिसोलोन। इसको पेशेंट को दिन में दो बार दे सकते हैं। इसके अलावा अगर पेशेंट में नोजिया और वोमिटिंग मतलब कि जी मचलाना या उल्टी आना, ऐसे सिम्टम्स हैं तो यहाँ पर एमसेट फोर मिलीग्राम की टैबलेट पेशेंट की नीड के अकॉर्डिंग एसओएस दे सकते हैं।